नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, वो है रेलवे फ्रीट कॉरिडोर। जैसा कि आपको पता है डीएफसी की वैकेंसी आई है, dedicated freight corridor corporation of India की वैकेंसी आई है, जिसका एग्जाम अगस्त में है। सीबीटी वन सीबीटी वन एग्जाम अगस्त में, उस एग्जाम में दस नंबर की रेलवे की हिस्ट्री आ रही है। जो रेलवे की हिस्ट्री आ रही है, इससे पहले वाले जो पार्ट हैं, हम ये हमारा चौथा पार्ट है, इससे पहले हम तीन पार्ट पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने पूरी रेलवे की हिस्ट्री एटीन से लेकर टू तक जितने भी हिस्ट्री है रेलवे की वो कवर कराई है। जो हमारा फोर्थ पार्ट आया था उसमें हमने कवर कराई थी फैक्ट्रीज ऑफ रेलवे, जितनी भी इंपॉर्टेंट प्रोडक्शन यूनिट या फैक्ट्रीज बोल दीजिए या मैन्युफैक्चर यूनिट बोल दीजिए रेलवे की, वो सब मैंने कवर करी थी उस लेक्चर में। पार्ट फोर्थ था वो। अब हम चलेंगे पार्ट फिफ्थ में। इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। इसमें जो हम डीएफसी कॉरिडोर है उसके बारे में देखेंगे कि उसकी जरूरत हमें क्यों पड़ी और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इससे रिलेटेड वो सब हम कवर करेंगे। तो चलिए लेक्चर शुरू करते हैं। फ्रीट फ्रीट मतलब क्या होता है? इंडियन रेलवे जो रेवेन्यू जनरेट करती है सत्तर परसेंट वो फ्री ट्रैफिक से जनरेट करती है, या जो मालगाड़ी होती है उससे जनरेट करती है सत्तर परसेंट जो रेवेन्यू है या प्रॉफिट है इंडियन रेलवे का। क्योंकि जो पैसेंजर ट्रेन है ना वो लॉसेस में चल रही है, बहुत सारे पैसेंजर ट्रेन है आपको पता है हमारे इंडिया में, वो इतना प्रॉफिट जनरेट नहीं करा पा रही है इंडियन रेलवे को। तो प्रॉफिट जनरेट कौन करा रहा है? जो हमारे मालगाड़ी है जिसको हम फ्री ट्रेन बोलते हैं, वो सबसे ज्यादा प्रॉफिट देती है इंडियन रेलवे को। जो पैसेंजर ट्रेन है इतना प्रॉफिट जनरेट, इतना प्रॉफिट नहीं देती इंडियन रेलवे को। हम क्या करते हैं, जो पैसेंजर ट्रेन लॉस में चल रही है उसका उसका लॉस हम किससे कवर करते हैं? जो हमारी फ्री ट्रैफिक है या फ्री ट्रेन है या मालगाड़ी बोल दो आप, उसका जो रेवेन्यू उससे हम कवर करते हैं जो पैसेंजर ट्रेन का लॉसेज है वो। देखिए सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा जो रेलवे फ्रीट कॉरिडोर है उसकी जरूरत क्यों पड़ी हमें। भारत में जो सरकार है वो छह रेलवे फ्रीट कॉरिडोर बना रही है, उसमें से दो जो है ना वो 90 परसेंट कंप्लीट हो गए और जो चार हैं वो अनाउंस हुए हैं, अभी अनाउंस हुए हैं 2021 2022 वाले बजट में, वो अभी कंप्लीट नहीं हुए, अनाउंस हुए हैं बस, अभी अभी बनना भी स्टार्ट नहीं हुए। मगर जो दो बन रहे हैं ईस्ट और वेस्ट कॉरिडोर वो नब्बे परसेंट कंप्लीट हो गए। इस लेक्चर में हम देखेंगे जो रेलवे फ्रीट कॉरिडोर क्या होते हैं। दूसरा जो पॉइंट है हमारा, इसकी जरूरत क्यों पड़ी हमें, क्या जरूरत पड़ी हमको रेलवे फ्रीट कॉरिडोर बनाने की। और हम तीसरा जो पॉइंट डिस्कस करेंगे, जो आने वाला जो हमारा भारत है उसमें इसके क्या मायने हैं। ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं रेलवे फ्रीट कॉरिडोर और डीएफसी कॉरिडोर। देखिए दो तरह की रेलगाड़ी होती है, दो तरह की रेलगाड़ी होती है, कौन कौन सी? एक पैसेंजर ट्रेन होती है हमारी, दूसरी एक फ्री ट्रेन होती है। फ्री ट्रेन बोल दो या मालगाड़ी, दोनों एक ही है। मालगाड़ी को इंग्लिश में बोलते हैं फ्री ट्रेन, इसमें कंफ्यूजन होना चाहिए। तो मालगाड़ी एक हो गई हमारी मालगाड़ी और दूसरी हो गई पैसेंजर ट्रेन। पैसेंजर ट्रेन जो नॉर्मल ट्रेन जो पैसेंजर को लेकर जाती है, एक जो मालगाड़ी होती है जो सामान को ढोती है, तो दोनों में बहुत फर्क है। देखिए जो डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर है क्या है वो? ये वो रेल के रास्ते हैं और रेलवे रूट हैं जो सिर्फ जो सिर्फ मालगाड़ी को लेकर जाएंगे। इनमें सिर्फ फ्री ट्रैफिक मूवमेंट होगा ओनली, इनमें कोई पैसेंजर ट्रेन नहीं चलेगी। जो डीएफसी कॉरिडोर है उसमें फ्री ट्रेन चलेगी, सिर्फ फ्री ट्रेन चलेगी, उसमें जो पैसेंजर ट्रेन है वो नहीं चलेगी। पैसेंजर ट्रेन के लिए अलग रूट है, जो डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर बना रहे हैं सिर्फ हम मालगाड़ी के लिए बना रहे हैं। ये जो मालगाड़ियाँ हैं वो मालगाड़ियाँ जो डीएफसी कॉरिडोर के ऊपर चलेंगी सिर्फ सामान को उतारने के लिए और सामान को चढ़ाने के लिए रुकेंगी, वो किसी भी पैसेंजर रेलवे स्टेशन या टर्मिनल पे नहीं रुकेंगी। जो हमारे डीएफसी कॉरिडोर पे मालगाड़ी चल रही है या फ्री ट्रेन चल रही है वो सिर्फ फ्री लोडिंग टर्मिनल में रुकेंगी। जो फ्री लोडिंग टर्मिनल होगा ना वहाँ रुकेंगी और वहाँ वो क्या करेंगी, सामान को लोड करेंगी या अनलोड करेंगी। सीधी बात है, यानी वो सामान को चढ़ाएंगी या उतारेंगी। कोई भी जो पैसेंजर ट्रेन है वो डीएफसी कॉरिडोर कॉरिडोर पे नहीं चलेगी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको सीधी बात याद रखना है। जो डीएफसी कॉरिडोर है उसमें सिर्फ फ्री ट्रेन चलेंगी, मालगाड़ी चलेंगी, उसमें पैसेंजर ट्रेन बिल्कुल नहीं चलेंगी। सिर्फ वो किसके लिए, फ्री ट्रेन के लिए, उसमें पैसेंजर ट्रेन का कोई आना जाना नहीं है। और जो फ्री ट्रेन है मालगाड़ी हमारी, वो कहाँ रुकेंगी, वो उस टर्मिनल में रुकेंगी जहाँ पर सामान उतारा जाता है या सामान लोड करा जाएगा उस ट्रेन में, वो वहीं पर रुकेंगी सिर्फ, बाकी कहीं नहीं रुकेंगी। देखिए जो हमारा इंडियन रेलवे है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। हमारी जो पैसेंजर ट्रेन है लगभग उसमें 2.3 करोड़ और उससे ज़्यादा पैसेंजर भारतीय रेल में ट्रेवल करते हैं। पिचासी हज़ार हमारे स्टेशन है इंडिया में, उन स्टेशनों के द्वारा 2.3 करोड़ से ज़्यादा पैसेंजर ट्रेवल करते हैं रोज इंडियन रेलवे में। अगर हम वही मालगाड़ी की बात करें या फ्रीट ट्रेन की बात करें तो डेली 33 लाख टन जो फ्रीट है या सामान है वो मालगाड़ी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करती है। और इस मामले में भारत चौथे नंबर में है पूरी दुनिया में। आपको ये याद रखना है कि जो पैसेंजर ट्रेन है हमारी लगभग 2.3 करोड़ पैसेंजर रोज ट्रेवल करते हैं इंडियन रेलवे से। वहीं हम फ्री ट्रेन की बात करते हैं, 33 लाख टन जो सामान है वो हम ट्रांसपोर्ट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह तक। और इस कारण जो भारत की पोजीशन है वर्ल्ड में चौथे नंबर में अगर हम ट्रांसपोर्ट की बात करते हैं फ्रीट के द्वारा। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सिर्फ रेलगाड़ी या मालगाड़ी से ट्रांसपोर्ट हो सकती हैं, जैसे कि कोल की बात करते हैं, जो 90% कोल है इंडिया का वो ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, मालगाड़ी से। जो मालगाड़ी है ना वो ट्रांसपोर्ट करती है एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है कोल्स को। तो अगर कभी क्वेश्चन आता है कि जो मालगाड़ी है वो सबसे ज़्यादा ट्रांसपोर्ट क्या करती है, तो आप लगाएंगे कोल। 90% कोल ट्रांसपोर्ट होता है मालगाड़ी से। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ समझने वाली क्या है, हमें डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर चाहिए क्यों, उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी हमको। देखिए जो ऑलरेडी ट्रैक बने हुए हैं, रेलवे ट्रैक बने हुए बने हुए हैं या पटरियाँ बनी हुई हैं, उनके ऊपर भी तो मालगाड़ी चल सकती हैं, फिर हमें डीएफसी बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो अब तक क्या होता है, नॉर्मली जो इंडियन रेलवे है ना उसमें दो तरह दो तरह का ट्रैफिक है। एक ट्रैफिक कौन सा है, फ्री ट्रेन का, मैंने आपको बताया जिसमें मालगाड़ी चलती है, और पैसेंजर ट्रेन। अभी सिंगल रूट है, एक रूट है हमारा, ये ट्रैक है हमारा कोई, उसी में पैसेंजर ट्रेन चल रही है, उसमें मालगाड़ी चल रही है। सेम रेलवे ट्रैक में दोनों चीजें चल रही हैं और अलग अलग स्पीड है सबकी। अब क्या होता है, जो पैसेंजर ट्रेन है ना, हर पैसेंजर ट्रेन की स्पीड अलग अलग है। जैसे पैसेंजर ट्रेन की बात करते हैं तो बहुत सारी ट्रेन है passenger train. Normal passenger train की स्पीड मान लो 90 से 100 नॉर्मल पैसेंजर ट्रेन है। वहीं एक्सप्रेस ट्रेन की बात करते हैं तो 120 से 130 किलोमीटर एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड है। पैसेंजर ट्रेन की बात हो रही है अलग अलग तरह की पैसेंजर ट्रेन है। तो नॉर्मल पैसेंजर ट्रेन 100 से 110 किलोमीटर चलती है, जो एक्सप्रेस ट्रेन होती है उसकी स्पीड कुछ ज़्यादा है। जो सुपर फास्ट होती है हमारी super super fast speed train या राजधानी ट्रेन की बात कर लो आप, उसकी स्पीड अभी कितनी है? 130 से 140 किलोमीटर पर आवर चलती है, इतनी स्पीड है उसकी। अब वंदे भारत आ गई हमारी, वंदे भारत की स्पीड और ज़्यादा है, 150 से 160 किलोमीटर किलोमीटर पर आवर की स्पीड इतनी है वंदे भारत की। अब वहीं हम पैसेंजर ट्रेन की बात करते हैं तो पैसेंजर ट्रेन की जो पैसेंजर ट्रेन की स्पीड हो गई नॉर्मली 90 से 160 के बीच में होती है, और जो फ्री ट्रेन है उसकी देखिए कितनी कम स्पीड होती है, 70 से 90, ये मैक्सिमम स्पीड है, दोनों की मैक्सिमम स्पीड है। तो जो पैसेंजर ट्रेन है उसकी स्पीड किस ज़्यादा है ना, जो पैसेंजर ट्रेन की स्पीड ज़्यादा है, और जो हमारी जो फ्री ट्रेन है या मालगाड़ी की स्पीड बहुत कम है। मालगाड़ी की स्पीड 70 से 90 किलोमीटर मैक्सिमम है, टॉप स्पीड है। और अगर एवरेज स्पीड की बात करेंगे मालगाड़ी की कितनी है तो 30 से 40 किलोमीटर पर आवर इतनी चलती है बस एवरेज स्पीड। और टॉप स्पीड पैसेंजर ट्रेन की बात करेंगे तो टॉप स्पीड 90 से लेकर 160 है। वो वहीं पैसेंजर ट्रेन की एवरेज स्पीड की बात करेंगे तो 60 से 70 किलोमीटर पर आवर चलती है पैसेंजर ट्रेन। जो प्रॉब्लम स्टार्ट हुई है ना वो स्पीड की वजह से हुई है। क्यों स्पीड की वजह से हुई है? देखिए एक पैसेंजर ट्रेन है, मैंने बताया पैसेंजर ट्रेन फास्ट चलती है, फास्ट चलती है पैसेंजर ट्रेन। तो जो स्लो ट्रेन है हमारी मालगाड़ी, जो हमारे मालगाड़ी है वो पैसेंजर ट्रेन के रास्ता बनाएगी। एक ही रूट है, अभी तक एक ही रूट है, उसमें पैसेंजर ट्रेन चल रही है, उसमें मालगाड़ी चल रही है। जो पैसेंजर ट्रेन है हमारी बहुत फास्ट है, ठीक है, और जो हमारे मालगाड़ी है वो धीमे चलती है बहुत। इसके दो कारण मेन क्यों हैं, जो पैसेंजर ट्रेन को आगे क्यों निकलने दिया जाता है? आपको पता है कि मालगाड़ी को रोक देते हैं और पैसेंजर ट्रेन को आगे बढ़ा देते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट डिफरेंस है पैसेंजर और फ्री ट्रेन में। पैसेंजर ट्रेन की बात करते हैं हम तो जो पैसेंजर ट्रेन है उसका एक फिक्स टाइम टेबल है। फिक्स टाइम टेबल मतलब वो टाइम टू टाइम चलती है। अगर आपको दिल्ली से भोपाल जाना है या बॉम्बे जाना है तो आपको पता है कि आपकी ट्रेन की टाइमिंग क्या है। अगर आपने 5 बजे ट्रेन की टाइमिंग है आने की दिल्ली में, भोपाल पहुंचाने की है 8 बजे, तो वो फिक्स टाइमिंग में चलेगी। वहीं मालगाड़ी की बात करते हैं तो कोई टाइमिंग फिक्स नहीं है उसमें, नॉट फिक्स टाइम टेबल, कोई टाइम टेबल फिक्स नहीं है कि मालगाड़ी को पहुंचना कितने बजे, चलना कितने बजे, कोई टाइम टेबल फिक्स नहीं है मालगाड़ी का। वो पैसेंजर पैसेंजर ट्रेन का टाइम टेबल फिक्स है। इसलिए हम क्या करते हैं, जब इस रूट में पैसेंजर ट्रेन आ रही है, पहली बात तो फास्ट चलती है वो पैसेंजर ट्रेन मालगाड़ी से, तो जब पैसेंजर ट्रेन आती है उसका टाइम टेबल फिक्स है और उसी रूट में मालगाड़ी है, तो हम पैसेंजर ट्रेन को आगे निकाल लेते हैं और मालगाड़ी को रोक देते हैं। जब मालगाड़ी बार बार रुकेगी ना तो जो इफिशियंसी है ना मालगाड़ी की, इफिशियंसी कम हो जाएगी, उसकी जो कैपेसिटी है वो भी कम हो जाएगी, कैपेसिटी इफिशियंसी कम हो जाएगी। जितना वो रुकेगी उतना टाइम लगेगा उसको सामान पहुंचाने में एक जगह से दूसरी जगह तक। अगर वो सामान लेट पहुंचाएगी, मान लीजिए सामान है आपका, आपको कल चाहिए था और मालगाड़ी वो सामान परसों पहुंचा रही है, तो जो कॉस्ट है, जो कॉस्ट है प्रोडक्ट का वो बढ़ जाएगा। किसकी वजह से? क्योंकि मालगाड़ी समय में टाइम टाइम में सामान नहीं पहुंचा पा रही है।
जो डीएफसी कॉरिडोर बनने का सबसे बड़ा रीज़न यही है कि इनमें सिर्फ मालगाड़ी चलेंगी, जो हमारी मालगाड़ी है सिर्फ मालगाड़ी चलेंगी, जिससे जो मालगाड़ी की स्पीड है ना उसको बढ़ा सके हम, स्पीड इंक्रीज कर सकें और टाइम टेबल फिक्स कर सकें मालगाड़ी का। हम अभी कोई टाइम टेबल फिक्स नहीं है ना, तो हम मालगाड़ी का टाइम टेबल फिक्स कर सकें, जिससे जो हमारी मालगाड़ी है उसकी इफिशियंसी बढ़ेगी, कैपेसिटी बढ़ेगी और जो प्रॉफ जो हमारा जो कॉस्ट है वो कम होगा या प्रॉफिट बढ़ेगा। सीधी बात, प्रॉफिट बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा और जो हमारा घाटा हो रहा था वो कम हो जाएगा। देखिए अभी क्या होता है, जो सामान भेज रहा है ना उसके पास और भी साधन है, जैसे रोड से भेज सकता है वो, ट्रक से भेज सकता है ना, जो ट्रक चलते हैं ट्रक से भेज सकता है, या ट्रेन से भेज सक-, भेज सकता है और या फ्लाइट से भेज सकता है। फ्लाइट तो बहुत कॉस्टली पड़ती है, तो फ्लाइट से तो आदमी प्रेफर नहीं करता, तो ट्रेन ऑप्शन है उसके पास और रोड मतलब ट्रक ऑप्शन है। अभी क्या होता है, जो रोड का ट्रांस-, ट्रांसपोर्टर, ट्रांसपोर्ट है ना, या ट्रक से सामान भेजता है कोई, तो बहुत चीप है, बहुत कम में सामान एक दूसरी, एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है, ट्रक से पहुंचाएंगे आप। वहीं मालगाड़ी में अगर अभी अपन सामान पहुंचाएंगे तो बहुत महंगा पड़ता है। तो इसकी वजह से जो लोग होते हैं ना वो क्या प्रेफर करते हैं, रोड का ट्रांसपोर्ट। जो ट्रक वगैरह यूज इसलिए ज़्यादा होते हैं हमारे क्योंकि वो सस्ते पड़ते हैं मालगाड़ी से। एक बार डीएफसी कॉरिडोर बन जाएंगे तो मालगाड़ी का जो कॉस्ट है ना वो कम हो जाएगा और आपको सामान टाइम में मिलेगा। जैसे अभी रोड ट्रक से सामान जाता है तो टाइम में मिल जाता है और मालगाड़ी से अभी टाइम लगता है पहुंचाने में। तो एक बार जब डीएफसी कॉरिडोर बन जाएगा तो आपको जो सामान है ना वो टाइम पे मिल जाएगा, जिससे जो कॉस्ट है ना वो भी कम हो जाएगी। तो मेन सरकार का, सरकार का मोटिव यही है कि डीएफसी कॉरिडोर से हमें प्रॉफिट जनरेट करना है। अभी भी हमारा फ्रीट कॉरिडोर से प्रॉफिट 70% फ्रीट कॉरिडोर से प्रॉफिट आता है, मगर हम इसको हम 100% चाहते हैं। 100% हो जाएगा तो आप सोचिए कितनी इनकम होगी सरकार की। तो गवर्नमेंट यही चाहती है कि डीएफसी कॉरिडोर से पहली चीज जो हमारी फ्रीट ट्रेन है या मालगाड़ी है वो टाइम से जाए और उसकी स्पीड बढ़ा सके। अभी हम एवरेज स्पीड 30-40 स्पीड है, एवरेज स्पीड है मालगाड़ी की 30 से 40 किलोमीटर पर आवर, मगर एक बार फ्रीट कॉरिडोर बन जाएंगे तो जो मालगाड़ी की स्पीड है वो 70 से 100 किलोमीटर पर आवर पहुंच जाएगी, जिससे आपका सामान टाइम में पहुंच जाएगा। जो अभी कॉस्ट ज़्यादा लग रही है ना ट्रेन से पहुंचाने सामान, वो कॉस्ट भी कम हो जाएगी। और अभी लोग जो ट्रक से प्रेफर करते हैं, रोड ट्रांसपोर्ट जो लोग करते हैं वो भी कम करने लगेंगे, वो भी चाहेंगे कि हमारा जो सामान है वो जल्दी पहुंचे और कम पैसों में पहुंचे, तो वो भी जो हमारी फ्रीट और मालगाड़ी है उसका यूज़ करेंगे सामान पहुंचाने के लिए। अगर हम भारत के चार मेट्रोपॉलिटन सिटी की बात करें, दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई, कोलकाता, तो, तो ये जो चार मेट्रोपॉलिटन सिटी हैं वो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से जुड़ी हुई हैं, जिसको हम स्वर्ण चतुर्भुज बोलते हैं। और ये स्वर्ण चतुर्भुज किसका प्लान था? अटल बिहारी वाजपेयी का प्लान था। उनका सपना था कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल बने। देखिए दिल्ली, ये दिल्ली हो गया, ये बॉम्बे हो गया, ये चेन्नई, कोलकाता और ये दिल्ली। तो हमको चार बड़े शहर को जोड़ना है, ठीक है। ये चार बड़े शहर को हमने जोड़ रखा है अभी गोल्डन क्वाड्रिलेटरल हमारा दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई, कोलकाता से लिंक्ड है। अगर हम इसमें दो डायगोनल खींच दें, जैसे एक ये हो गया दिल्ली और चेन्नई को जोड़ दें और कोलकाता और बॉम्बे को जोड़ दें, ये छह बड़े रास्ते हैं और ये सबसे बिजी रास्ते हैं। छह रास्ते दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई, कोलकाता, और दिल्ली से चेन्नई जोड़ दो और बॉम्बे से कोलकाता जोड़ दो, दो डायगोनल, दो डायगोनल भी जोड़ दोगे तो ये छह बड़े रास्ते हो जाएंगे। और जो छह सबसे बड़े रास्ते हैं और सबसे बिजी रास्ते हैं, जो इसमें जो इन रास्तों में ट्रैफिक जनरेट होता है ना, जो 50% हमारा पैसेंजर ट्रैफिक है इन्हीं रूट में चलता है, और जो हमारा फ्री ट्रा-, फ्री ट्रैफिक है रेलवे का 58% इन्हीं रास्तों में है, या बोल दो 58% जो सामान आता जाता है ना इन छह रास्तों से आता जाता है। तो आप देखिए ये रास्ते जो है ना गोल्डन क्वाड्रिलेटरल और दो डायगोनल हमने जोड़े हैं वो कितने इंपॉर्टेंट है। इससे इंडिया का 58% जो फ्री ट्रैफिक है वो कवर हो रहा है। देखिए ये जो रास्ते हैं ना, दिल्ली से कोलकाता वाला जिसको हम ईस्टर्न कॉरिडोर बोलते हैं, और बॉम्बे से दिल्ली वाला जिसको हम वेस्टर्न कॉरिडोर बोलते हैं, ये काफी सेचुरेटेड रास्ते हैं। इसमें जो ट्रैफिक होता है ना बहुत ज्यादा ट्रैफिक होता है। कभी कभार क्या होता है कि जो 100% ट्रैफिक होता, होता है हमारा, जो 100% रहता है ना ट्रैफिक, वो ओवर कैपेसिटी हो जाता है। जितना ट्रैफिक रहता है उतने में तो रहता ही है, लेकिन कई बार 115 से लेकर 150 कैपेसिटी तक पहुंच जाता है जो पैसेंजर ट्रैफिक होता है हमारा, और जो फ्री ट्रैफिक होता है ओवर कैपेसिटी हो जाता है, जिसकी वजह से इस रूट में हमको डीएफसी कॉरिडोर सबसे पहले बनाने की ज़रूरत है। इसलिए हमको नए रास्ते बनाने हैं, इसलिए हमको डीएफसी कॉरिडोर बनाने हैं, जिसकी वजह से जो फ्री ट्रैफिक है ना और पैसेंजर ट्रैफिक दोनों अलग हो जाएं इस रूट में, और जो भी हमारी ओवर कैपेसिटी चल रही है या ओवरलोड चल रहा है इस रूट में वो कम हो जाए। जो हमारा रेलवे रूट है उसको हम कंजेस्टेड कब बोलते हैं? कंजेस्टेड जब बोलते हैं जब वो 80% तक एक्सीड हो जाए। मगर ये रूट है जो हमारा ईस्टर्न कॉरिडोर और वेस्टर्न कॉरिडोर, इसमें 100 से लेकर 150 तक ट्रैफिक है। आप सोचिए इतनी ओवर कैपेसिटी हो गई है किसी रूट में, इसलिए हम चाहते हैं कि हम नए रूट का निर्माण करें और हमारा डीएफसी कॉरिडोर बनाएं हम, जिसकी वजह से जो ओवर ट्रैफिक है हमारा वो कम हो या ओवरलोड कम हो। मैंने आपको गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में बताया था। जो हमारा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है वो नेशनल हाईवे के लिए है, और ये किसका सपना था हमारा? अटल बिहारी वाजपेयी का। अब जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है वो न्यू दिल्ली से, न्यू दिल्ली से जोड़ेगा किसको? बॉम्बे को, फिर बॉम्बे से चेन्नई और चेन्नई से कोलकाता। ये हमारा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल हो गया। मैंने आपको चार मेजर मेट्रोपॉलिटन सिटी बताई थी ना, नॉर्थ में हो गया दिल्ली, कोलकाता ईस्ट में, बॉम्बे वेस्ट में, चेन्नई साउथ में। आपको डायरेक्शन पता होना चाहिए, ये हमारा नॉर्थ डायरेक्शन है, ये हमारा वेस्ट, ये ईस्ट और ये हमारा साउथ। तो हम चार बड़े शहरों को जोड़ेंगे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल से। डीएफसी बनाने के लिए 2006 में 30 अगस्त 2006 में रेल मंत्रालय हमारा जो रेलवे मिनिस्ट्री है उसके अधीन एक कंपनी बनाई गई। उस कंपनी का नाम दिया गया dedicated freight corporation of India. ये कंपनी बनाई गई। जो हमारी रेलवे ने कंपनी बनाई है dfccil, इस कंपनी का काम है कि वो डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर बनाए। जो हमारे डीएफसी कॉरिडोर है वो कंपनी कौन बनाएगी? D F, dfccil company बनाएगी डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर। वो जो हमारी डीएफ डीएफसी कंपनी है ना, डीएफसीसीआई कंपनी 2006 में बनी थी, ये याद रखना है, रेलवे ऑफ मिनिस्ट्री ने बनाई थी ये कंपनी। देखिए इंडियन रेलवे क्या चाहती है और इंडियन गवर्नमेंट क्या चाहती है कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल फ्रीट कॉरिडोर बनाए हम। मैंने आपको गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में बताया, दो जो चार हमारे महानगर हैं, दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई, कोलकाता, इसको हमने नेशनल हाईवे से जोड़ दिया, ठीक है। ये हो गया हमारा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। अगर हम रेल से जोड़ना है हमको तो हम इसका नाम चेंज करके क्या रखेंगे, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल फ्रीट कॉरिडोर। हम इसको मालगाड़ी से जोड़ देंगे। जो हमारे सी छह डीएफसी कॉरिडोर है ना, उसमें से दो जो कॉरिडोर है हमारे वो लगभग 90% कंप्लीट हो चुके हैं। आने वाले लेक्चर में हम उसकी भी बात करेंगे। जो हमारे चार हैं, बचे हुए चार हैं, उसको अप्रूव कर दिया गवर्नमेंट ने, अनाउंस करा है कि बनाएंगे, अभी तक कोई अभी तक कोई काम स्टार्ट नहीं हुआ उसका। 2021-2022 के बजट में जो हमारे जो चार कॉरिडोर हैं उसके बारे में अनाउंस करा है, मगर अभी तक कोई अपडेट नहीं है उसकी। अब रेल को हमको जोड़ना है चार मेट्रोपॉलिटन सिटी से, दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई, कोलकाता, ठीक है। और दो डायगोनल मैंने बताया था आपको, जो नॉर्थ से साउथ जाएंगे, दिल्ली से चेन्नई जोड़ेंगे, दिल्ली से चेन्नई जोड़ेंगे और वे ईस्ट से वेस्ट जाएंगे, जो कोलकाता से बॉम्बे को जोड़ेंगे। तो इन छह को मिला के हम बोलेंगे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल फ्रीट कॉरिडोर, ठीक है। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना। अगर गोल्डन क्वाड्रिलेटरल की बात करेगा सिर्फ, तो ये चार बड़े शहर को जोड़ना है हमें, जिसमें दिल्ली हो गया, बॉम्बे, चेन्नई और कोलकाता। अगर हम बात करेंगे गोल्डन क्वाड्रिलेटरल फ्रीट कॉरिडोर, तो हम दो डायगोनल भी जोड़ देंगे इसमें। ये चार शहर तो रहेंगे, दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई, कोलकाता। अगर हम दिल्ली चेन्नई को भी जोड़ दें और कोलकाता बॉम्बे को भी जोड़ दें, तो ये हमारा हो गया गोल्डन क्वाड्रिलेटरल फ्रीट कॉरिडोर। इनमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये मैप देखिए, पहली बात तो आपको मैप याद होना चाहिए। ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट। तो दिल्ली की बात करते हैं, ये दिल्ली हमारा, दिल्ली को हमें जोड़ना है बॉम्बे से, बॉम्बे, तो फिर बॉम्बे से हमको चेन्नई में जोड़ना है, चेन्नई, ये कोलकाता हो गया, और कोलकाता को दिल्ली से। ये चारों बड़े शहर हो गए जिसको जोड़ना है। और हमारा क्या प्लान है, और हमें रेलवे कनेक्ट करनी है दिल्ली से लेकर चेन्नई तक, और बॉम्बे और कोलकाता को भी जोड़ना है। तो छह प्लेस हो गई ना ये। वो जो हम दिल्ली से बॉम्बे जोड़ेंगे उसको हम बोलते हैं western DFC dedicated freight corridor, और हम दिल्ली से कोलकाता जोड़ेंगे उसको हम बोलेंगे ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर। जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा, नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे डीएफसी के बारे में, डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर के बारे में। छह कॉरिडोर बन रहे हैं हमारे, उसमें से 90% तक कंप्लीट हो गए हमारे। जो western, western DF western corridor है वो और ईस्टर्न कॉरिडोर 90% तक कंप्लीट हो चुका है ये कॉरिडोर। और जो चार अनाउंस हुए हैं, बाकी के कॉरिडोर अनाउंस हुए हैं, उसके बारे में हम देखेंगे कौन कौन से रूट में बन रहे हैं, वो सब हम बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अगर आपने अभी तक मैंने पार्ट फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड में रेलवे की हिस्ट्री कवर करी है 1932 से लेकर 2022 तक, अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा जरूर देखिए। जो हमारा पार्ट फोर्थ आया था उसमें जितनी भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्रीज हैं इंडियन रेलवे की या प्रोडक्शन यूनिट है वो सब कवर कराएंगे ट्रिक के साथ। वो लेक्चर भी जरूर देखिए, उससे डायरेक्ट क्वेश्चन आता है एग्जाम में।
और ये लेक्चर जो है वो Part फिफ्थ है। इसके बाद हमारा लेक्चर आएगा सिक्स पार्ट। उसके बाद भी जो हमारे लेक्चर आएंगे उसमें करंट अफेयर कराऊंगा मैं आपको, जितने भी फुल फॉर्म है important full form Indian railway के वो सब कवर कराऊंगा। उसके बाद जो हमारा लेक्चर आएगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको लेक्चर कैसा लगा। अगर आपको लेक्चर अच्छा नहीं लगा तो भी मुझे कमेंट करें और अच्छा लगा तो भी कमेंट करें। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching MW classes.